हाँ, hello everyone and welcome to Unacademy. So एक बार जस्ट मेरे को बता दें कि ऑडियो वीडियो क्लियर है, उसके बाद अपन स्टार्ट करते हैं आज की class that is based on your measurement of power, है ना। बेसिकली हम लोग इसकी बात करने वाले हैं, बेसिकली हम लोग यहाँ पे 2 वाट मीटर की बात करने वाले हैं, ठीक है। तो it's after certain, uh, time duration जहाँ पे हम लोग measurement, uh, को रिज्यूम कर रहे हैं। मॉड्यूल 1 हम लोगों ने सक्सेसफुली कंप्लीट किया था और मॉड्यूल 1 में हम लोगों ने बहुत ही, uh, ठीक है, ऑडियो सब कुछ क्लियर है, है ना। तो मॉड्यूल 1 हम लोगों ने सक्सेसफुली कंप्लीट किया था और मॉड्यूल 1 सक्सेसफुली कंप्लीट करने के बाद पॉइंट ये था अपने पास कि, उम, जो दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर थे, that is your, uh, your, uh, this, uh, basic instrument, basic instrument के साथ साथ एरर एनालिसिस, दोनों को हम लोगों ने फिनिश कर लिया था, ठीक है। तो अब हम लोग क्या आगे प्रोसीड करने वाले हैं, तो जो भी मैंने हायरार्की डिसाइड की है measurement खत्म कराने की, उसमें हायरार्की ऐसा ही रखा गया है कि आपके जो, अ, मैक्सिमम मार्क्स रखते हैं, है ना, जो मैक्सिमम मार्क्स अकाउंट करते हैं, I will finish that in a sequence first, ठीक है। जैसे बेसिक इंस्ट्रूमेंट से सवाल आता ही आता है आपका, अ, एरर एनालिसिस से सवाल आता ही आता है, तो आई थिंक अगर measurement में दो क्वेश्चन भी आएँगे एग्जाम में आपके, मतलब एक जस्ट वर्स्ट केस की बात कर रहा हूँ मैं, है ना, तो अगर आपके पास केवल दो क्वेश्चन ही आएँगे एग्जाम में, देन ऑल्सो आपको ये पता है कि दो क्वेश्चन आने के बाद भी इन दो चैप्टर से क्वेश्चन आएँगे ही आएँगे। अब जो, अ, बनता है third priority, not exactly third priority also, मैं सेकंड प्रायोरिटी ही बोलूँगा, है ना। Measurement of power इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंटेशन दोनों के लिए सेकंड प्रायोरिटी रहेगी, ठीक है। तो हम इसका Measurement of Power अगला स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो this is how will go, है ना। Measurement of Power पढ़ेंगे तो लगे हाथ अपन मेजरमेंट ऑफ एनर्जी भी पढ़ डालेंगे, क्योंकि वो थोड़ा सा, अ, लगभग सेम है और लगभग आपके पास वो रेलेवेंट ही है, ठीक है। तो अर्नब जी गुड आफ्टरनून यार, प्रशांत कुमार गुड आफ्टरनून, है ना। अ, कितने घंटे की क्लास होगी? अ, one and half, one to one and half depends on duration, ठीक है। अ, इलेक्ट्रॉनिक्स measurement मतलब ये खत्म करने के बाद इलेक्ट्रॉनिक्स measurement पर जाएँगे अपन, अभी ऐसा एकदम तुरंत से इलेक्ट्रॉनिक्स measurement जंप नहीं मारेंगे, सीआरओ डीबीएम को अपन बाद में देखेंगे, ठीक है। चलिए, तो सभी को गुड आफ्टरनून यार, एक बार उठा के शेयर कर दो इस वीडियो का आप, है ना, और उसके बाद फिर हम लोग आगे प्रोसीड करते हैं। तो let me introduce myself first, ठीक है। I am Diptanshu Chaubey, okay, I am Diptanshu Chaubey, okay, uh, AIR 157 and 186, and I have cracked multiple public sector examination and I have mentored more than 1 lakh students. These are few of my favorite subjects: analog, network, control, power system, measurement and instrumentation, and this is my code DC sir zero one. ठीक है, आप YouTube पे हमको फॉलो करते हैं, आपको कहीं पे भी लगता है कि आपको, अ, Unacademy के ऐप की नीड है, आपको Unacademy के ऐप पे फ्री प्लान अनलॉक करना है, कोई क्विज अनलॉक करना है, कोई स्पेशल क्लास अनलॉक करनी है, कॉम्बैट का एग्जाम देना है, whatever you want to do you can do with help of this code. आप इस कोड के हेल्प से इसको देख सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं। आपको Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन पे भी आना है तो भी आप यहाँ पे 10% ऑफ आपको दिख रहा है और उसके थ्रू आप यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है। तो पॉइंट बीइंग ये है आपके पास, है ना, पॉइंट बीइंग की, अ, आप देख सकते हैं कि भाई अपने पास क्या-क्या है यहाँ पे। तो अगर आप प्लस में आते हैं तो आपको मिलेगा live class, crash course, weekly test, okay, डाउट सॉल्विंग, इंग्लिश हिंदी और रैंक इंप्रूवमेंट बेच, ये सारी चीजें आपको मिलने वाली है यहाँ पे आपके Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन में। Apart from this plus subscription what is going to happen, आपको आइकॉनिक लेंगे, प्लस के सारे फीचर्स तो आपको मिलेंगे। आइकॉनिक में आपको personal coach, study planner, dedicated doubt solving, doubt clearing instructor, preparatory study material, study booster session, personalised test analysis, everything you will be getting over here. ठीक है, अगर मैं और आगे आपके पास बात करूं यहाँ पे, ठीक है, अगर मैं और आगे बात करता हूं तो आप देख सकते हैं कि आपको प्लस लेना है तो प्लस में आप 12 मंथ के कोर्स में आपको ये प्राइस है, 18 मंथ के कोर्स का ये प्राइस है, 24 मंथ के कोर्स का ये प्राइस है। इसमें आपको 10% ऑफ और मिलेगा। मतलब अभी करंटली जो ऑफर चलेगा आपके पास, ठीक है, 13 से लेकर सेवनटीन ऑफ September तक के, वहां पे आपको 10% प्लस 10% ऑफ है। मतलब इसमें 10 मेरा कोड यूज करने पे 10% तो मिलेगा ही, एक्स्ट्रा 10% और मिलेगा। तो if you are planning to be in plus subscription so this is the correct time to enrol, है ना। तो बिल्कुल आप जल्द से जल्द यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं, जल्द से जल्द आप यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं। क्लियर? चलिए अगर मैं आगे बढ़ता हूं आपके पास, ठीक है, तो ये अपने पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के प्राइसेस लिखे हुए हैं। आइकॉनिक है ना, 12 मंथ, 18 मंथ, 24 मंथ, 45,000, 58,000, 66,000, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, है ना। तो ये हो गया आपके पास, ठीक है, प्राइसिंग, है ना। और अगर जस्ट जैसे आपको लगे कि अपने को आ, एक स्पेशल फीचर है, आप देखना कि Unacademy के यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल फीचर्स आए हैं। जैसे अगर आप, अगर अभी आप प्लस क्लास के स्टूडेंट हैं तो what you will find कि आप क्लास के बीच में ना अपना हैंड रेस कर सकते हैं। जैसे ही आप हैंड रेस करेंगे तो फिर आपको आ, आ, एक ऑडियो कॉन्फ्रेंस पे लाइव लिया जा सकता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि सर डाउट आपका ये है, जो भी आपका डाउट है फैकल्टी से लाइव पूछ सकते हैं, and that will be clear then and there. Just like एक ऑफलाइन क्लास में होता है ना, आप हैंड रेस करें, sir I have a doubt, he last you okay tell me what is your doubt, ऐसा करके अपन बिल्कुल आगे प्रोसीड कर सकते हैं। तो आप एक डाउट सॉल्विंग फीचर भी आया है, यहाँ पे आप अनलिमिटेड डाउट पूछ सकते हैं, कभी भी डाउट पूछ सकते हैं, हाई क्वालिटी वीडियो सॉल्यूशन मिलेंगे आपको हिंदी और इंग्लिश में, है ना। आपके क्वेश्चन के आपको एग्जैक्ट मैचेस मिलेंगे क्योंकि पूरा एआई बेस्ड है आपके पास, ठीक है, और आपको एक्यूरेट सॉल्यूशन मिलेंगे सारी चीजों के, ठीक है। These are few of the batches that are currently running, है ना। इसमें आपको 10 प्लस 10% ऑफ अभी मिल जाएगा, और भी फैकल्टीज आपको मिलेंगे, चाहे आपको प्रीलिम्स में आना है, E, EC, double E, electrical, GATE, ESE, जो भी आपको करना है सब में आपके पास ऑफर यहाँ पे रहेगा, ठीक है। आ, एक 6 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेने पे अभी 3 मंथ एक्स्ट्रा आपको भी मिल रहा है, तो you can go for that also, 42% off आपको वहां पे मिल जाएगा। और कॉम्बैट में तो आप बिल्कुल एनरोल कर ही सकते हैं, ठीक है। और कुछ भी आपको लगे, जैसे आपको आ, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो डेफिनेटली आप kreatryx चैनल को टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक। तो चलिए अपन आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, जिसपे भी अपना आज का क्लास जो है वो बेस्ड होने वाला है। That is going to be on measurement of power. That is going to be on what? That is going to be on measurement of power, ठीक है। Measurement of power की अपन बात करना चालू करते हैं, ठीक है। तो हेडिंग डालता हूं सबसे पहले तो क्या आपके पास Measurement of Power, ठीक है। सबसे फर्स्ट हेडिंग अपना होगा यहाँ पे Measurement of Power, क्लियर? इसमें सिंगल फेस और थ्री फेस दोनों इंक्लूडेड है, बट प्राइमरली जो चैप्टर है आपका वो थ्री फेस पे बेस्ड है। मतलब when you are expecting some question तो क्वेश्चन डेफिनेटली आपके पास थ्री फेस से आएगा। तो question is more over expected on three phase only, है ना। सिंगल फेस मैं करा दूँगा आपको जस्ट एक बेसिक, और सिंगल फेस बड़ा आसान है, उसमें कुछ भी नहीं है। If you are knowing network then definitely it's possible, ठीक है। तो हेडिंग डालता हूँ मैं यहाँ पे क्या, measurement of power, measurement of power, ठीक है, Measurement of Power, ठीक। अब ऑफकोर्स मैं बोल रहा हूं कि भाई यहाँ पे ना आपका सिंगल फेज भी इंक्लूडेड है एंड थ्री फेज भी इंक्लूडेड है, तो ये आपको पहले से ही क्लियर रहे। But yes, probability wise, number of question wise, previous year trend wise मैं बात करता हूं तो any day three phase is most important from our exam point of view. Three phase जो है हम लोग के लिए that is very important from our exam point of view, है ना। Three phase is more important any day, आपको मैं बोल देता हूं कि थ्री फेज ही ज्यादा आपके पास इंपॉर्टेंट है। क्लियर? हाँ, हमने जो अपना बेसिक इंस्ट्रूमेंट का चैप्टर था हमारा, ऑफकोर्स वो पहला चैप्टर था, ठीक है, लेकिन जो हम लोग का बेसिक इंस्ट्रूमेंट का चैप्टर था that was your chapter number first, जो मैंने आपको कवर कराया था, ठीक है। और उसके बाद में अगर मैं बात करता हूं, है ना, आ, तो उसमें क्या आएगा आपके पास, उसमें आपका लास्ट आया था इलेक्ट्रोडायनामोमीटर, तो वहां पे मैंने रिपीट किया था कि इलेक्ट्रोडायनामोमीटर दोबारा आएगा, उसका जो इक्वेशन है वो दोबारा आएगा आपके पास, ठीक है। उसको हम लोग यहाँ पे डील करना स्टार्ट करेंगे। मतलब वही इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम लोग वोल्टेज और करंट भी मेजर कर रहे थे, ऐसा मीटर वोल्ट मीटर, और यहाँ पे हम लोग क्या मेजर करेंगे, यहाँ पे हम लोग मेजर करेंगे आपके पास क्या, आपका पावर, सेम इंस्ट्रूमेंट से, ठीक है, फ्रॉम सेम इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। हाँ, आ, ठीक है, आ, समझ नहीं पा रहा हूं क्या बोल रहे हैं, ठीक है। और सिद्धांत अभी मैं आपको बताया था, इसके बारे में आपको ऑलरेडी इंफॉर्मेशन दिया था, ठीक है, ये मैं आपको ऑलरेडी इंफॉर्मेशन दिया था, ठीक। तो चलिए अपन बिना टाइम डिले किए यार यहां से स्टार्ट करते हैं अपना काम, ठीक है। तो Measurement of Power की मैं बात करता हूं। आपको याद होगा कि एक डायनामोमीटर की जब हम बात करते हैं, है ना, तो एक डायनामोमीटर में व्हाट हैपन्स, डायनामोमीटर में ना हम ऐसा एक इक्वेशन लिखे थे, डायनामोमीटर पे जस्ट हम ऐसा एक इक्वेशन लिखे थे, ठीक है। डायनामोमीटर का इक्वेशन क्या था अपने पास कि जो आपका डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होने वाला है, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का वैल्यू कुछ ऐसा आया था आपके पास, कैसा, I square, I square D M divided by d theta. This is what, this is nothing but your torque equation of an electrodynamometer, ठीक है। This is what, this is torque equation, जिसको हमने डिराइव भी किया है, torque equation, torque equation of dynamometer और इलेक्ट्रोडायनामोमीटर, ठीक है, डायनामोमीटर ये हो गया आपके पास torque equation of what, torque equation of dynamometer, ठीक है। तो T D is equal to I square D M upon D theta, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे torque equation of a dynamometer, ठीक है। यहां से आपकी स्टोरी स्टार्ट होती है। अब देखिए एक्चुअली स्टोरी क्या है, इसको कैसे मैनिपुलेट करेंगे इंस्ट्रूमेंट को, वो आपको फिगर बना के भी दिखाऊंगा मैं कि हाउ that particular instrument जहां से हम वोल्टेज मेजर करते हैं और जहां से हम पावर मेजर करते हैं, उनका अपना मैनिपुलेशन कैसे हुआ है, that also I tell you, है ना, कि वो मैनिपुलेशन किस तरीके से या किस सलीके से हुआ है। तो what I am going to say कि जो आपका आई स्क्वायर है ना, जो आपके पास यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, I square. Actually this I square can be written as I one multiplied by I two, ठीक है। बट इस पर्टिकुलर केस में क्या किया गया था, इस पर्टिकुलर केस में डायनामोमीटर वाले केस में I one को आई टू के बराबर रखा गया था, I one is equal to I two is equal to I, ये ऐसा लिखा गया था, ठीक है, कि I one, I to और आई आपके लिए बराबर है, इसको इस तरीके से लिखा गया था, ठीक है। तो इस कारण ना ये हमको आई स्क्वायर के फॉर्म में दिखता था। अब आपको याद होगा कि we had two coils in dynamometer, in dynamometer there are two coils. Dynamometer, dynamometer has two coils. Dynamometer के पास ना दो कॉइल था, डायनामोमीटर के पास आप देखेंगे ध्यान से अगर, तो डायनामोमीटर के पास ना दो कॉइल अवेलेबल था आपके पास। वो दो कॉइल कौन से थे? वो दो कॉइल थे आपके पास, एक तो आपका क्या था, एक तो आपका करंट कॉइल था, एक आपका मूविंग कॉइल था, ठीक है। मतलब एक आपका फिक्स्ड कॉइल था, एक आपका मूविंग कॉइल था। तो मैं क्या लिखता हूं सबसे पहले नाम इसका, एक तो आपको मैं लिखता हूं फिक्स्ड कॉइल, फिक्स्ड कॉइल, एक था आपके पास मूविंग कॉइल, ठीक है। एक क्या था आपके पास मूविंग कॉइल, एक आपका फिक्स्ड कॉइल था, एक आपका मूविंग कॉइल था। तो देयर आर टू कॉइल्स, है ना, एक फिक्स्ड कॉइल एक मूविंग कॉइल। आपको दो इंस्ट्रूमेंट स्टार्टिंग में पढ़ाए गए थे। पहला क्या था, परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल। तो इन केस ऑफ पीएमएमसी आपका मैग्नेट स्टैटिक था, मैग्नेट रखा हुआ था, कॉइल मूव करता था। वहां पे क्या करता था आपके पास, कॉइल मूव करता था। यहां क्या होने वाला है आपके लिए, अगर मैं इस पर्टिकुलर जोन की बात करूं, फिर हमने मूविंग आयरन पढ़ा, तो वहां पे क्या था, वहां पे आपका मूविंग आयरन था, ठीक है। तो वहां पे आपके पास कॉइल फिक्स था लेकिन आयरन मूविंग था, आयरन पीस वहां पे मूव करता था, ठीक है। तो एक्चुअली डायनामोमीटर में दोनों चीजें इंक्लूडेड है, डायनामोमीटर में आपका फिक्स्ड कॉइल भी है, डायनामोमीटर में आपका मूविंग कॉइल भी है, दोनों चीजें आपके पास अवेलेबल आपको दिखती हैं, ठीक है, दोनों चीजें आपको अवेलेबल दिखती हैं, ठीक। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि जैसे यहाँ पे करंट I one और आई टू लिखा गया है, ठीक है, तो ये I one और आई टू वोल्टेज और करंट मेजर करने वाले सेटअप पे एब्सोल्युटली सेम था, वोल्टेज और करंट मेजर करने वाले सेटअप में एब्सोल्युटली सेम था, ठीक है। तो यहां पे क्या करूंगा मैं, यहां पे मैं बोलूंगा एक करंट I one, ठीक है, यहां पे मैं बोलूंगा एक करंट I one और यहां पे मैं बोलूंगा एक दूसरा करंट आई टू। एक करंट I one हो गया, एक करंट आपके पास आई टू हो गया, ठीक है। There are two currents I one and I two, ठीक है। ऐसे दो करंट आपके लिए मैंने बता दिया, ठीक है। I one is what, I one is current flowing through fixed coil, current through fixed coil, current through fixed coil. मैं फिगर बनाऊंगा तो वो क्लियर हो जाएगा, करंट थ्रू फिक्स्ड कॉइल, ठीक है। और एक हो जाएगा यहां पे क्या, I two, current through moving coil, current through moving coil, ये आपका करंट थ्रू मूविंग कॉइल हो गया, ठीक है। ये करंट थ्रू फिक्स्ड कॉइल हो गया और एक आपके पास करंट थ्रू मूविंग कॉइल हो गया, एक करंट थ्रू फिक्स्ड कॉइल है, एक करंट थ्रू आपका मूविंग कॉइल, ऐसी दो चीजें हो गई यहाँ पे, I one current through fixed coil और आई टू आपके पास करंट थ्रू मूविंग कॉइल, ये अपने को ऐसा देखने को मिल गया, ठीक है। Now what is going to happen, now what is going to happen, एक सेकंड ना, हाँ, इसको मैंने, हाँ, ठीक है, हाँ ये हो गया अपने पास एक करंट थ्रू फिक्स्ड कॉइल, एक करंट थ्रू आपका मूविंग कॉइल, है ना, ये दो करंट अपने को देखने को मिल गया। Now I will put this current into torque equation. मैं क्या करूंगा, इसको, इस करंट को ना मैं टॉर्क इक्वेशन पे पुट अप करूंगा। इस करंट इक्वेशन को मैं क्या करूंगा, टॉर्क इक्वेशन पे पुट अप करूंगा, ठीक है। तो whenever I will put up this, ठीक है, तो क्या होगा आपके पास, एक आएगा आपका torque equation. What torque equation looks like, torque equation को हम लिखते हैं कुछ ऐसा, देखो torque equation was written like I one N I two D M divided by D theta, ये ऐसा। और जो आपका I one का वैल्यू है, I one के वैल्यू को मैं क्या बोल रहा हूं, I one के वैल्यू को मैं बोल रहा हूं I M one sine omega t, ऐसा है। और आई टू का जो वैल्यू है, आई टू का वैल्यू होगा आपके पास I M two sine omega t sine omega t minus phi, ये ऐसा हो जाएगा आपके पास किसका वैल्यू, ये हो जाएगा आपके पास आई टू का वैल्यू। तो एक I one हो गया, एक आई टू हो गया, दो ऐसा अपने को वैल्यू देखने को मिल गया। One is current I one, another one is what, current I two, ठीक है, ये ऐसा हमको देखने को मिल गया। अब आप समझिएगा कि जो ये दो करंट आपको देखने को मिल रहा है, I one और आई टू, ठीक है, I one और आई टू जो दो करंट आपको देखने को मिल रहे हैं, these are what, these are your instantaneous current, है ना। कोई सोच रहा होगा सर वहां पे फेज शिफ्ट कैसे आ गया, तो that I will explain. अभी मैं यहाँ पे फिगर ड्रॉ करने ही वाला हूं, ठीक है। अगर मैं अभी यहाँ पे फिगर ड्रॉ करने ही वाला हूं तो what I am going to do कि भाई फिगर तो हमने ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। अब फिगर को ड्रॉ करने के बाद इट्स इंपॉर्टेंट फॉर अस कि ये करंट कैसे आएगा, आप समझ जाओगे, आसानी के साथ समझ जाओगे आप, ठीक है। तो what is going to happen is that कि भाई मैं इन नंबर्स को यहां पे पुट करता हूं तो ये टीडी दिखेगा कैसे, टीडी दिखेगा ऐसा, I M one sine omega t into into I M two sine omega t minus phi, ठीक है, और D M divided by D theta, ये ऐसा दिखेगा, है ना। थोड़ा सा स्कोर मैं कंबाइन करता हूं तो ये क्या हो जाएगा, I am one और I am to को मैं साथ में लिख देता हूं, ठीक है। और ये साथ में लिखने के बाद what is going to happen, ये हो जाएगा आपके पास, अ, sine omega t into sine omega t minus phi, ये D M divided by D theta, ठीक है, ये ऐसा हो गया आपके पास। अब देखो, अ, यहां पे आसानी के साथ मैं टू को डिवाइड कर सकता हूं और यहां पे टू को मल्टीप्लाई कर सकता हूं, मींस नथिंग हैपेंड, केवल टू को डिवाइड किया है और टू को क्या कर दिया है, टू को आपके लिए मल्टीप्लाई कर दिया, टू को डिवाइड कर दिया, टू को आपके लिए मल्टीप्लाई कर दिया। जस्ट टेल मी कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये आपके पास क्या है, ये आपका एक्चुअली ना इंस्टेंटेनियस टॉर्क है, जो टीडी का वैल्यू लिखा है यहाँ पे, this TD value is what, this TD value is your instantaneous torque. तो what I will say कि भाई यहाँ पे जो टीडी है, this TD is instantaneous torque, instantaneous torque. This TD is what? This TD is your instantaneous torque. तो टीडी आपको जैसा यहाँ पे दिख रहा है, what TD is looking like your instantaneous torque, है ना। तो इसमें क्या होगा, हमको इंस्टेंटेनियस टॉर्क की नीड नहीं है, we need to know average torque for one complete cycle. हमको एवरेज टॉर्क जानना है, ठीक है। तो एवरेज टॉर्क जानने का तो एक बड़ा आसान सा तरीका है, ठीक है। देखो एवरेज टॉर्क हम कैसे जान सकते हैं या एवरेज टॉर्क को हम कैसे निकाल सकते हैं, that is important, है ना। तो मैं बोल रहा हूं कि if we are trying to have a average torque, तो एवरेज टॉर्क के लिए क्या करना पड़ेगा अपने को, टीडी इंस्टेंटेनियस टॉर्क है, टीडी एवरेज ऐसा मैं डिनोट कर रहा हूं, this is your average torque, ठीक है। तो चलिए मैं आपको एवरेज टॉर्क यहां पे निकाल कर <clears throat> दिखाता हूं। सॉरी, हाँ, अगर हम आते हैं एवरेज टॉर्क निकालने एक कंप्लीट साइकिल के ऊपर, तो एक ऐसा आएगा TD average is equal to one upon two pi, ठीक है। एक साइकिल का निकाल रहा हूं, एवरेज टॉर्क कितने के लिए निकाल रहा हूं, बस एक कंप्लीट साइकिल का निकाल रहा हूं, तो ये वन अपॉन टू पाई हो जाएगा, one upon two pi into, देखो यहाँ पे I am one और I am to तो कांस्टेंट है, डिवाइडेड बाय टू भी कांस्टेंट है, इसको मैं कैसा लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं I am one into I am two divided by two को लिख दे रहा हूं root two into root two. ऐसा भी आसानी के साथ क्या सकता है कि भाई टू को अपन क्या लिख दें, टू को अपन लिख दें root two divide multiplied by root two, two को तो ऐसा लिख सकते हैं। फिर आएगा यहाँ पे क्या, फिर आएगा आपके पास यहाँ पे इंटीग्रेशन, ये जीरो से लेके टू पाई, ये आ गया आपके पास इंटीग्रेशन जीरो से लेके कहां तक के, जीरो से लेके टू पाई के बराबर आ गया। और इसको आप आइडेंटिटी से क्या कर दो, इसको आप आइडेंटिटी से एक्सपैंड कर दो, इसको आप क्या कर दो, अच्छा सॉरी, यहाँ पे जो डीएम अपॉन डी थीटा है वो भी आपको पढ़ाया गया था बेसिक इंस्ट्रूमेंट पे कि क्या है ये, ये आपका ऐसा आ गया कांस्टेंट, तो इंटीग्रेशन से बाहर। अब देखो जीरो से लेके टू पाई है ना, और इसको जब हम करेंगे expand two sine omega t into sine omega t minus phi, तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा आपके पास cos A minus B plus, sorry cos A minus B minus cos A plus B, ठीक है। तो इस हिसाब से क्या होगा, इस हिसाब से पहला टर्म आएगा कॉस फाई, अगला टर्म आएगा cos two omega t minus phi, ठीक है, और यहाँ पे डी ऑफ ओमेगा टी, ये ऐसा हो गया आपके पास एक्सप्रेशन, ठीक है। एंड वन थिंग आपको बहुत अच्छे से क्लियर है कि भाई जो ये दूसरा वाला टर्म है तो कंप्लीट एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो ये वाला पूरा का पूरा टर्म तो क्या होने वाला है, ये वाला पूरा का पूरा टर्म तो ऑलरेडी आपके पास कैसा होने वाला है, ऑलरेडी आपके पास जीरो होने वाला है। तो बचेगा कौन सा, बचेगा आपके पास केवल आपका पहला वाला टर्म, बचेगा कौन सा, बचेगा केवल आपका यहाँ पे first term, first term will be remaining. तो क्या हो गया ये, देखो टीडी एवरेज का अगर मैं लिखता हूं वैल्यू, तो this will come out to be one upon Two pi. I M one divided by root two, इसको हम I one बोलेंगे, I am two divided by root two, इसको हम आई टू बोलेंगे, और ये आपका D M divided by D theta, ये कांस्टेंट हो गया, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो कॉस फाई तो कांस्टेंट है, कॉस फाई भी इंटीग्रेशन के बाहर आएगा, ये आपका कॉस फाई भी क्या आ गया, कॉस फाई भी इंटीग्रेशन के बाहर आ गया। कॉस फाई को भी हम क्या बोल दिए, कॉस फाई को भी अपन इंटीग्रेशन के बाहर ही ले आए, है ना। और कॉस फाई को इंटीग्रेशन के बाहर लेने के बाद बचा क्या, del of omega t, del of omega t होगा two pi minus zero, two pi minus zero मतलब कितना, टू पाई, ठीक है। तो ये टू पाई और टू पाई के हिसाब से what is going to happen, ये टू पाई और ये टू पाई आपका हो जाएगा कैंसिल, है ना। और टी डी एवरेज को हम क्या लिख पाएंगे, T D average will be I one into I two into cos of phi D M divided by d theta, where phi is what, angle between I1 and I2, angle between I1 and I2, ये आ गया आपके पास, ठीक है। तो एवरेज टॉर्क कैसा दिख रहा है आपको, एवरेज टॉर्क आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है। एवरेज टॉर्क कैसा दिख रहा है आपको, एवरेज टॉर्क आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है। और आप बहुत फाइन तरीके से देखें तो what I can write, this average torque is equal to I one multiplied by V divided by Z, है ना। आई टू को क्या लिख रहा हूं, आई टू को लिख रहा हूं supply voltage divided by impedance into cos of phi dm divided by d theta, ठीक है। dm upon d theta constant है, इंपिडेंस भी कांस्टेंट होगा, तो क्या दिख रहा है, TD average is proportional to V into I one into cos phi. और आप जानते हैं यार कि एक्टिव पावर का फॉर्मूला क्या होता है, एक्टिव पावर का फॉर्मूला होता है V into I into cos phi. Active power का फॉर्मूला क्या होता है, V into I into cos phi. तो आपका जो एवरेज टॉर्क है, जो भी एवरेज टॉर्क इस इंस्ट्रूमेंट में प्रोड्यूस होगा, that average torque is proportional to what, that average torque is proportional to your, uh, this thing, that average torque is proportional to your power, ठीक है। तो ये आपको पता रहे, ये आपका एवरेज टॉर्क पावर के प्रोपोर्शनल है, ठीक है। किससे प्रोपोर्शनल है आपके पास, पावर के प्रोपोर्शनल है। I hope that कि ये सबको क्लियर हो गया कि भाई ये आपका, uh, पावर के प्रोपोर्शनल है। I hope everyone got this thing, है ना, सबको ये क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये अपडेट कर दें मेरे को एक बार कमेंट बॉक्स में कि यस सर हमको क्लियर है कि ये पावर के प्रोपोर्शनल कैसे आ गया, ठीक है। This should be clear to everyone, है ना। ये अपन पावर के प्रोपोर्शनल है। अब मैं क्या करता हूं, अब मैं आपको इंस्ट्रूमेंट ड्रॉ करके दिखाता हूं सच that आपको ये इक्वेशन का रियलिस्टिक थोड़ी सी फीलिंग मिले कि अच्छा यार ये आपका, अ, रियलिस्टिक फीलिंग है इस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट का। ओके, सो ये आपको क्लियर रहे, है ना। हाँ, गुड आफ्टरनून तमन्ना जी, ठीक है। हाँ Thank you, thank you यार विशाल, है ना। आ, यहाँ तक आपको क्लियर रहे कि भाई अपन इसको कैसे लिख दिए, अपन इसको किस तरीके से लिखे हैं, this should be clear to you, है ना। अब देखिए चीज क्या है कि मैं आपके पास ना वाट मीटर का फिगर बनाता हूं which will help you to know कि भाई ये आपका फिगर कैसा बन रहा है या कैसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो मैं आपके लिए क्या करता हूं, मैं आपके लिए ना एक वाट मीटर का फिगर डिजाइन कर देता हूं। वाट मीटर का क्या कर देता हूं, आपके पास वाट मीटर का फिगर बना के दिखाता हूं आपको कि भाई चीजें कैसे हो रही है, how this equation is relevant to figure of watt meter, ठीक। चलिए ये देखिए एक फिगर बनाते हैं अपन वाट मीटर का। ये देखिए ऐसा यहाँ पे एन नंबर ऑफ टर्न्स रखे गए हैं, ये ऐसा आपके पास एन नंबर ऑफ टर्न्स का एक यहाँ पे कॉइल ले लिया गया, ठीक है। अभी देखिए ये लगा दिया गया स्पिंडल, आपको याद होगा ये स्पिंडल वगैरह, ठीक है। जो जो भी बेसिक इंस्ट्रूमेंट देखें उनको बहुत क्लियर है, और इसको आपको डायरेक्ट नहीं पढ़ना है, आपको कंस्ट्रक्शन जानने के लिए बेसिक इंस्ट्रूमेंट आपको पता होना चाहिए। तो ये बेसिक इंस्ट्रूमेंट का मैंने इंस्ट्रूमेंट बता दिया, ये स्पिंडल वगैरह सब कुछ एक पिवियोट के ऊपर माउंटेड है, है ना। तो ये सारी चीजें मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि भाई कौन सी चीज कहाँ पे किस तरीके से माउंटेड है, that thing should be clear to each one of us, ठीक है। हाँ ये देखिए ये ऐसा हो गया, ठीक। तो यहाँ पे आपका ज्वेल बियरिंग्स है, ठीक है। ज्वेल बियरिंग्स मतलब आप समझते हैं फ्रिक्शन को रिड्यूस करने, ऑयल के टब पे कुछ स्फेरिकल बॉल डालते हैं, सीधे आपका फ्रिक्शन क्या हो, आपका फ्रिक्शन जो है वो फ्रिक्शन आपके पास रिड्यूस होता जाए, वो फ्रिक्शन क्या होता जाए आपके पास, वो फ्रिक्शन आपके लिए रिड्यूस होता जाए। Now what is going to happen कि भाई यहाँ से जो आपका टर्न निकला है, देखो यहाँ से आपका एक एंड निकला हुआ है, ठीक है, और यहाँ से आपका दूसरा एंड निकला हुआ है, यहाँ से आपका दूसरा एंड निकला हुआ है, ठीक है। तो देखिए ये यहाँ से आपका ये वायर निकला आपका, ठीक है, स्प्रिंग के थ्रू आपका ये वायर निकल गया, है ना। और यहाँ पे भी आपका स्प्रिंग के थ्रू वायर ऐसा निकला हुआ है, यहाँ पे भी आपका स्प्रिंग के थ्रू वायर इस तरीके से निकला हुआ है, ठीक है। <clears throat> ये हम लोगों ने बहुत बेसिक सा एक इंस्ट्रूमेंट पढ़ा था आपके पास, ठीक है। Now see what is going to happen कि भाई, अ, यहाँ पे आप देखते जाइएगा, बस मेरी बात सुनते जाइएगा। देखिए यहाँ से एक मैं लगा रहा हूं आपके पास फिक्स्ड कॉइल, ये देखिए, ये आपका लगा रहा हूं मैं यहाँ पे क्या, एक फिक्स्ड कॉइल, ठीक है। डायनामोमीटर अगर आपने पढ़ा था ध्यान से तो आपको याद होगा कि भाई यहाँ पे ना दो फिक्स्ड कॉइल थे, ठीक है। तो देखो वो दो फिक्स्ड कॉइल को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया आपस में सीरीज में, ये ऐसा, ठीक है, आपस में सीरीज में दोनों फिक्स्ड कॉइल को मैंने क्या कर दिया, दोनों फिक्स्ड कॉइल को मैंने कनेक्ट कर दिया। कनेक्ट किससे है ये, कनेक्टेड तो आपका लोड से है एक्चुअली, ठीक है, कनेक्शन तो उसका एक्चुअली लोड से है, है ना। सर लोड कहाँ पे है, ये आपका लोड आ गया जिसका अपन पावर मेजर करना चाह रहे हैं, ठीक है। ये आपके पास एक लोड मैं आ, ला रहा हूं, what I am trying to bring, I am trying to bring a load over here, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे आपको ना एक लोड दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको एक लोड दिख रहा है तो this load is actually the one that is consuming power. ये लोड वो है जो आपके लिए पावर को कंज्यूम कर रहा है। यहाँ पे क्या लगा, यहाँ पे दो फिक्स्ड कॉइल लगे हैं आपके, this is your fixed coil, है ना, ये आपके पास फिक्स्ड कॉइल, ये ऐसा हो गया आपके पास क्या, फिक्स्ड कॉइल, ठीक है। अब देखिए अगर मैं बात करता हूं फिक्स्ड कॉइल की तो what is going to happen कि ये तो आपके पास वापस आएगा यहां से, आ, ये आपका फिक्स्ड कॉइल आएगा, ये देखिए ऐसा, और एक लगा हुआ है यहाँ पे आपका स्विच, ये आपका स्विच लगा हुआ है, double pro, double pole, double pole single throw का स्विच है ये, ठीक है। और इन दोनों पॉइंट के बीच में सप्लाई आपका अप्लाई कर दिया गया है। इन दोनों पॉइंट के बीच में हम क्या कर दिए, इन दोनों पॉइंट के बीच में सप्लाई अप्लाई कर दिए हैं। क्या अप्लाई कर दिए हैं, सप्लाई अप्लाई कर दिए हैं। तो ये आपका हो गया आपके पास कैसा, इसको मैं बोलूंगा आपके पास single phase power supply, single phase power supply, single phase power supply, this is what, this is your single phase power supply, ठीक है। ये हो गया आपके पास क्या, ये हो गया आपका सिंगल फेज पावर सप्लाई, ठीक है। अब देखो यहां से ना एक वायर ऐसा निकला हुआ है, ये देखो, ये देखिए यहीं से जहां से स्विच लगा हुआ है एक वायर यहां से निकला हुआ है, that is connected to this part, that is connected to this part. इसको नाम दे रहा हूं मैं सी, इस पॉइंट को नाम दे रहा हूं क्या मैं, सी। और सी का मतलब क्या है, सी का मतलब है कॉमन, सी का मतलब क्या है, सी का मतलब है कॉमन, ठीक है। This is your point number C, common. ये आपका क्या हो गया, ये आपके लिए फिक्स्ड कॉइल वन हो गया और ये आपका फिक्स्ड कॉइल टू हो गया, ठीक है, दोनों सीरीज में है। ये आपके लिए लोड हो गया, ये आपके लिए लोड हो गया, ठीक है। ये ऐसा हमको यहाँ पे लोड देखने को मिल गया, ठीक। तो देखो what is going to happen कि भाई यहाँ पे करंट जो है ये दो पार्ट में डिवाइड होगा। पहला करंट क्या होगा, पहला करंट तो आपका I one होगा, ये करंट I one हो गया, ठीक है, और ये करंट आपके लिए आई टू हो गया, ठीक है, तो यहाँ से आया कितना करंट था, यहाँ से आया था करंट आई। ये करंट I इस पॉइंट पे दो पार्ट पे डिवाइड हो गया, एक करंट I one हो गया, एक करंट आई टू हो गया। ठीक है, अब देखो ये I one क्या करेगा, ये I one इस पाथ को फॉलो करेगा, ये फिक्स्ड कॉइल वन से फ्लो करेगा, ये I one flow कर गया। फिक्स्ड कॉइल वन से फ्लो करने के बाद ये क्या करना चाह रहा है, फिक्स्ड कॉइल I one से फ्लो करने के बाद ये यहाँ फिक्स्ड कॉइल टू पे आ गया, और फिक्स्ड कॉइल टू से फ्लो करने के बाद ये कहाँ पे आ गया, ये आपके पास लोड पे आ गया। ठीक है, आई टू कहाँ जा रहा है, I two will enter through this spring in this coil. I two जो है आपके पास ना, वो ये ऊपर वाले स्प्रिंग से इस कॉइल पे एंटर करेगा और पूरा इस कॉइल पे ये घूमेगा आराम से अपना। ये जो आई टू है, ये जो आई टू आपको देखने को मिल रहा है, ये पूरा ऐसा घूमेगा और यहाँ से ये आई टू बाहर आएगा, यहाँ से ये आई टू आपका बाहर आएगा। ठीक है, अब जब ये आई टू आपका यहाँ से बाहर आएगा तो what is going to happen, मैं ये कनेक्शन को ऐसा यहाँ पर लाके ये इधर कर देता हूं, ये देखो ये ऐसा आपके पास कनेक्शन हो गया। ठीक है, इस पॉइंट को हम बोलेंगे वी, और वी मतलब होता है क्या, वी मतलब होता है न्यूट्रल। ठीक है, वी मतलब क्या होता है, वी मतलब होता है न्यूट्रल। कई लोग वी बोलते हैं, कई लोग इसको आप नॉर्मली चलो वी भी मत बोलो, इसको आप डायरेक्टली एन बोल दो। इसको आप क्या बोल दो, इसको आप एन बोल दो। Your point number N is what, your point number N is your neutral. ठीक है, तो क्या हो रहा है, ये आपके पास करंट जो है आई टू, ये करंट आई टू यहां आ गया, this is your current I two, ये करंट आई टू आपके पास यहां आ गया। तो आप बहुत ध्यान से अगर ऑब्जर्व कर रहे होंगे तो ये करंट I one था, ठीक है, सॉरी ये वाला करंट कैसा है, ये वाला करंट I one है, है ना, तो ये करंट I one था, तो ये I one यहाँ पे आ रहा है, ये करंट I one यहाँ पे आ रहा है। तो देखो आई टू और I one मिल गए आपस में, और I one और आई टू मिलके आपस में यहाँ पे ऐड हो गए। तो भाई ये सप्लाई से निकला कितना था, ये सप्लाई से करंट I निकला था, वापस कितना आ गया I one plus I two, और I one plus I two को तो हम लोग क्या बोलते हैं, I one plus I two को तो हम लोग आई ही बोलते हैं। ठीक है, तो चार पॉइंट होते हैं, है ना, आ, जैसे कि आपका ये कॉमन पॉइंट हो गया, वो न्यूट्रल पॉइंट हो गया, इसको मैं बोलूंगा एम, एम माने क्या, सप्लाई मेंस या केवल मेंस, सप्लाई मेंस या फिर केवल मेंस। और इसको मैं क्या बोलूंगा, इसको मैं बोलूंगा एल, और एल का मतलब क्या होता है, एल का मतलब होता है your load. L का मतलब क्या होता है, एल का मतलब होता है लोड। ठीक है, तो एम सी एल वी ऐसा करके आपके पास चार पॉइंट बनते हैं। देखो ये सी हो गया, ये एम हो गया, और ये आपके पास एन हो गया, और ये आपके पास एल हो गया। तो एम सी एल वी करके आपके चार पॉइंट बने हैं। तो एक Wattmeter ना फोर टर्मिनल का इंस्ट्रूमेंट होता है। तो इस सेटअप को हम लोग क्या बोलते हैं, इस सेटअप को हम लोग बोलते हैं आपका Wattmeter. इस सेटअप को what we call, इस सेटअप को हम लोग बोलते हैं Wattmeter. ठीक है, इस सेटअप को हम लोग क्या बोलते हैं, Wattmeter बोलते हैं। ठीक है, आ, sir is it necessary to remember construction of instrument for GATE point of view, है ना। आ, सी ये एक बहुत फेमस क्वेश्चन होता है स्टूडेंट्स का कि सर क्या हमको कंस्ट्रक्शन याद करना है, है ना, GATE पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो ऑफकोर्स हमको तो ये पता है कि यार आ, गेट के एग्जाम में ये तो पूछेगा नहीं कि भाई पांच नंबर का सवाल है, आप इस इंस्ट्रूमेंट का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दो, उसके लिए हम आपको दस नंबर देंगे, नहीं पूछने वाला है, ठीक है। बट फिर ये वैसी बात हो गई कि हम बिना फाउंडेशन के एक बिल्डिंग बनाना चाहते हैं, ये उस टाइप की बात हो गई, ठीक है। तो आप इस जोन इसमें मत आइए, मतलब कि सर मैं केवल फॉर्मूला याद कर लूंगा और मेरा काम बन जाएगा। Once you, you, once you won't understand, uh, construction of any instrument, है ना, तो आपको ना वो वाइब नहीं आएगा, आपको वैसा वाइब नहीं आएगा कि अच्छा ये भी अपने को करना है क्या, वो भी अपने को करना है क्या, तो that vibe won't come until and unless you are doing that, ठीक है। तो आपको ये पता रहे कि भाई क्या स्टोरी है ओवरऑल, है ना, क्या स्टोरी है ओवरऑल, आपको ये याद होना चाहिए। Just as a good student you should remember this, just as a good student you should remember this definitely, है ना। आपको अच्छा आइडिया रहे कि भाई ये इंस्ट्रूमेंट क्यों बना है, कैसे बना है, ठीक है, ये पूरी चीजों का आपको आइडिया रहे, ठीक है, इन पूरी चीजों का आपको आइडिया रहे, है ना। तो देखो यहाँ पे चार पॉइंट आपको देखने को मिल गया, ये चार पॉइंट आपको यहाँ पे देखने को मिल गया, एम सी एल वी, ठीक है। तो फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि सर आपने जो फिगर बनाया ना वहां पे हम एम सी एल वी चार पॉइंट देख पा रहे हैं, चार टर्मिनल देख पा रहे हैं। देखो ये आपका एल पॉइंट हो गया, ये आपका सी पॉइंट हो गया, ये आपका एम पॉइंट हो गया, और ये आपका न्यूट्रल को कई लोग एन बोलते हैं, कई लोग इसको वी भी बोलते हैं, ठीक है, एन बोल लो या वी बोल लो, ठीक है। तो एम सी एल वी चार टर्मिनल होते हैं एक Wattmeter में। क्या होता है आपके पास? चार टर्मिनल आपको Wattmeter में देखने को मिलते हैं। तो जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कि भाई आपका, अ, इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, है ना, आपका इंस्ट्रूमेंट क्या होता है। आपके पास एक अमीटर है तो एक अमीटर में क्या होता है, एक अमीटर में केवल दो टर्मिनल होते हैं, that is capable of only measuring current. एक वोल्ट मीटर पे दो टर्मिनल होते हैं and that is only capable of measuring voltage. तो बस ये बेसिक चीजें हैं कि एक केवल वोल्टेज मेजर कर रहा है, एक केवल क्या कर रहा है, एक केवल करंट मेजर कर रहा है आपके लिए, one is measuring only current, ठीक है। तो एक अगला क्या कर रहा है, एक अगला केवल आपके लिए करंट का measurement परफॉर्म कर रहा है। क्या कर रहा है अगला आपके लिए, करंट का measurement परफॉर्म कर रहा है। गॉट my point? सभी को समझ में आया कि भाई क्या करंट का measurement परफॉर्म कर रहा है, क्या आपके पास वोल्टेज का measurement परफॉर्म कर रहा है, ये सभी को I hope कि क्लियर हो गया होगा, ठीक है। सभी को ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि भाई क्या चीज क्या परफॉर्म कर रहा है आपके पास। अब देखो हमको पता रहे कि वोल्टेज अकेला पावर नहीं बता सकता, करंट अकेला पावर नहीं बता सकता। We need to measure both of them and we need to multiply both of them, है ना भाई। पावर तो वोल्टेज और करंट का प्रोडक्ट होता है। पावर क्या होता है आपके पास, वोल्टेज और करंट का प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो अगर पावर आपको वोल्टेज और करंट का प्रोडक्ट दिखने वाला है, क्या दिखने वाला है ये आपको, वोल्टेज और करंट का प्रोडक्ट दिखने वाला है, है ना। So in that particular case what you need to do is that कि भाई हम तो समझ गए कि भाई ये ऐसा होने वाला है करके, है ना। <clears throat> तो दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो किसी के माइंड में अगर आ रहा होगा कि सर जो ये इंस्ट्रूमेंट है, है ना, इस इंस्ट्रूमेंट में ऑफकोर्स यहाँ पे ऐसा एक स्केल बना रहेगा, तो ये पूरा एक ऐसा कैलिब्रेटेड स्केल के ऊपर मूव करेगा, तो सर क्या गारंटी है कि ये इंस्ट्रूमेंट पावर इंडिकेट करेगा? सर क्या गारंटी है कि ये इंस्ट्रूमेंट जो है आपके पास ये पावर इंडिकेट करेगा? सर इसकी गारंटी बताइए हमको कि ये इंस्ट्रूमेंट क्या करने वाला है, ये इंस्ट्रूमेंट पावर इंडिकेट करने वाला है, इसकी गारंटी जाननी है सर हमको, बताइए। सॉरी, हम्म, क्या गारंटी कि आपके पास पावर इंडिकेट करेगा? हाँ, क्या इंडिकेट, क्या गारंटी है कि आपके पास पावर इंडिकेट करेगा? क्या गारंटी है भाई? ठीक है, क्या गारंटी है कि ये पावर इंडिकेट करेगा? That I want to know. Guarantee बताइए, पावर इंडिकेट करेगा, ये गारंटी है। जो इतना बड़ा यहाँ पे डेरिवेशन कर रखा है ना, ये गारंटी है आपके पास कि भाई ये पावर ही इंडिकेट करेगा। ठीक है, क्या करेगा आपके पास, ये पावर ही इंडिकेट करेगा। आप देखो ना क्या लिखा है कि जो आपका एवरेज टॉर्क है, that average torque is proportional to, that average torque is proportional to voltage into current into cos phi. ठीक है, तो ये गारंटी है कि ये आपके पास पावर इंडिकेट करने वाला है। This is the guarantee that it is going to indicate what, it is going to indicate power. ये गारंटी है हमारे पास। सबको क्लियर? गारंटी क्या थी ये सभी को क्लियर हो गया है ना। तो अपन देख लिए ऐसा। अब देखना, आपको दो कंपोनेंट को यहाँ पे बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करना है। What you need to do, आपके पास यहाँ पे दो कंपोनेंट हैं and you need to observe those two components very clearly. ठीक है, एक तो अब देखिए watt meter, watt meter is four terminal instrument, is four terminal instrument. क्या था इसमें? एम सी एल वी। ठीक है, चार टर्मिनल का ये इंस्ट्रूमेंट होता है वाट मीटर आपके पास। ठीक है, अब देखो सबसे पहला पॉइंट, आपको सी और वी को बहुत ध्यान से देखना है। देखो सी कहां पे है, ये सी है आपका, और ये क्या है आपके पास, वी है। तो इस पर्टिकुलर सेटअप में जहां पे मैं ये लिख के रखा हूं आपके पास, ठीक है, सी और वी कैसा दिख रहा है आपको, ठीक है, सी और वी आपको कैसा दिख रहा है, है ना, सी और वी आपको दिख रहा है ओपन सर्किट। देखो सी और वी के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, सी और वी के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, है ना। तो अगर सी और वी के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है तो that simply says one thing कि when C and V open, ठीक है, when C and V open circuit रहता है, जब आपका कर, ये C और V जो आपको दिख रहा है, ठीक है, C और V आपको, सॉरी C और V आपके पास डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, सॉरी C और V के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन है। आप देखो ये पॉइंट C है, ये पॉइंट C है, अब देखो C का पॉइंट यहां से लगा हुआ है, घूमा, पूरा कंटिन्यूअस वायर था वो घूमा और डायरेक्टली आके V से कनेक्ट हो गया, तो C और V आपके पास कनेक्टेड है, ठीक है, C and V is here connected. तो सिंपल सा लॉजिक है, जब भी आपको देखेगा C और V आपके पास ओपन सर्किट है, this can act as what, this can act as your, uh, voltmeter या अमीटर, ठीक है। और जब आपका C और V short होता है, when C and V short, C and V short circuit, तब ये एक्ट करेगा कैसा, तब ये एक्ट करेगा Wattmeter जैसा, कैसा, Wattmeter जैसा, ठीक है। Then it will act as what, then it will act as wattmeter. ये किसके जैसा एक्ट करेगा, ये एक्ट करेगा आपके लिए Wattmeter के जैसा, किसके जैसा, Wattmeter के जैसा, ठीक है। ये अपने को दो पॉइंट क्लियर रहे, ठीक है, ये अपने को दो पॉइंट यहां पर क्लियर रहे, है ना। चलिए अभी देखो यहां पे हम क्या चाहते हैं, इंटेंशन क्या था मेरा, समझिए आप, है ना। इंटेंशन क्या था कि ये जो है मेरा पावर सप्लाई है, ये जो है मेरा ये पावर सप्लाई है, ठीक है, ये पावर सप्लाई है और ये मेरा लोड है, ठीक है। तो पावर सप्लाई से लोड पे कितना पावर जा रहा है, we want to measure that power. Circuit तो बहुत सिंपल था, ये पावर सप्लाई था और पावर सप्लाई के साथ यहाँ पे लोड लगा था। हमारी इच्छा थी कि इस पावर सप्लाई से लोड पे कितना करंट जा रहा है, इसको मेजर करने के लिए, इसको मेजर करने के लिए मैं क्या किया, इसको मेजर करने के लिए बीच में मैंने ये पूरा इंस्ट्रूमेंट का सेटअप कर दिया, ठीक है। तो what is my intention कि भाई इस पावर सप्लाई से उस लोड पे मैक्सिमम पावर जाना चाहिए, ये इंस्ट्रूमेंट मिनिमम पावर कंज्यूम करना चाहिए, ये इंस्ट्रूमेंट मिनिमम पावर कंज्यूम करना चाहिए। That is the point कि इंस्ट्रूमेंट क्या करे, ये इंस्ट्रूमेंट आपके लिए मैक्सिमम पावर कंज्यूम करे, ये इंस्ट्रूमेंट आपके लिए क्या कर दे, इंस्ट्रूमेंट आपके लिए मैक्सिमम पावर को कंज्यूम कर दे, ठीक है। तो अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि इंस्ट्रूमेंट मैक्सिमम पावर को कंज्यूम कर ले, ठीक है, सॉरी लोड आपके पास मैक्सिमम पावर को कंज्यूम करे, इंस्ट्रूमेंट मिनिमम पावर को कंज्यूम करे, लिख भी देता हूं आपके पास, ठीक है। What is our requirement, सबसे पहले लगा हुआ है कि आपके पास सोर्स, ठीक है, फिर लगा है बीच में क्या, इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, और उसके बाद क्या लगा है आपका लोड। ये सब चीजें लगी हुई है यहाँ पे, ठीक है। अब जब ये सब चीजें लगी हुई है, सोर्स से इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट से क्या लोड, सोर्स से इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट से क्या लगा हुआ है आपके पास, लोड लगा हुआ है, ठीक है। तो what is going to happen कि एक्चुअली पावर आपका सोर्स से पूरा का पूरा जाना चाहिए कहां, पावर फ्लो आपका लोड पे होना चाहिए, ठीक है। What we want कि आइडियली, आइडियली तो ये आपके पास इंस्ट्रूमेंट जो पावर कंज्यूम कर रहा है this should be equal to zero, but कब, आइडियल केस की बात कर रहा हूं मैं, ये तो मैं आपके लिए आइडियल केस की बात कर रहा हूं, ठीक है। और P instrument should be equal to what? P instrument should be equal to low for practical case, for practical case, ठीक है। तो P instrument कैसा होना चाहिए? P instrument आपका लो होना चाहिए प्रैक्टिकल केस के लिए, ठीक है। तो पावर लॉस कैसा होना चाहिए? पावर लॉस आपका इंस्ट्रूमेंट मिनिमम होना चाहिए। अब पावर लॉस मिनिमम कब होगा? जब I2 current कम से कम जाए। भाई I ही तो आपका, देखो ये करंट I था, ये करंट जो डिवाइड हो रहा था I1 और I2 में, तो इंस्ट्रूमेंट क्या करे? इंस्ट्रूमेंट आपका मिनिमम, इंस्ट्रूमेंट आपका मिनिमम पावर कंज्यूम करे। तो इंस्ट्रूमेंट अगर मिनिमम पावर कंज्यूम करे, इसका मतलब क्या? मिनिमम करंट इसके अंदर जाए, मैक्सिमम करंट किसके अंदर जाए? मैक्सिमम करंट तो आपका लोड के अंदर जाए। मैक्सिमम करंट किसके अंदर जाए? लोड के अंदर जाए। तो if we want कि मैक्सिमम करंट लोड के अंदर जाए, मतलब क्या? I1 का जो वैल्यू है this should be very very great, uh, large as compare to I2। I1 अगर आपका I2 से बहुत बड़ा होगा तभी तो मैक्सिमम करंट आपका लोड के थ्रू फ्लो करेगा, है ना। तो उसके लिए हम क्या चाहते हैं कि जो आपका फिक्स्ड कॉइल है इसका रेजिस्टेंस मिनिमम रहे, रेजिस्टेंस ऑफ फिक्स्ड कॉइल, इसका रिक्वायरमेंट क्या है? सबसे पहला, फिर इसका सबसे पहला रिक्वायरमेंट होगा कि फिक्स्ड कॉइल का, फिक्स्ड कॉइल का, देखो ये कंडीशन कब सेटिस्फाई होगी? ये कंडीशन तब सेटिस्फाई होगी जब आपका I1 का जो वैल्यू है ये I2 से काफी बड़ा हो, ठीक है। तो I1 का वैल्यू I2 से कब बड़ा होगा? जब fixed coil resistance, fixed coil resistance is minimum, is zero slash minimum, ideally zero हो, प्रैक्टिकली क्या हो? मिनिमम हो, ठीक है। और जो आपका मूविंग कॉइल है, मूविंग कॉइल मतलब क्या? यही तो आपका पीएमएमसी में मूविंग कॉइल बनता था ना। तो मूविंग कॉइल से करंट कितना जा रहा है? मूविंग कॉइल से करंट आपका I2 जा रहा है। मूविंग कॉइल से कितना करंट जा रहा है? मूविंग कॉइल से करंट आपका I2 जा रहा है, ठीक है। <clears throat> हाँ, मूविंग कॉइल से करंट क्या जा रहा है? I2 जा रहा है। तो I2 should be what? I2 should be minimum, है ना। तो moving coil resistance should be maximum, moving coil resistance should be maximum, is infinity और मैक्सिमम, ये अपना रिक्वायरमेंट हो गया, ठीक। अब देखो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है rho L divided by A, resistance is equal to rho L divided by A, ठीक है। हम क्या चाहते हैं? फिक्स्ड कॉइल का रेजिस्टेंस आपके पास मिनिमम रहे। अगर फिक्स्ड कॉइल का रेजिस्टेंस आपके पास मिनिमम रहे तो एरिया क्या रहे? एरिया ज्यादा रहे। इसका मतलब क्या? Fixed coil is made up of, देखो क्या लिख रहा हूं यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट लिख रहा हूं कि fixed coil Fixed coil should be made up of, should be made up of thick wire, should be made up of thick wire. ठीक है, फिक्स्ड कॉइल को आपको थिक वायर से बनाना पड़ेगा। जब क्रॉस सेक्शन एरिया ज्यादा होगा तो रेजिस्टेंस आपके पास कम होगा। तो fixed coil is always made up of what, thick wire. ठीक है, अब देखो ये मूविंग कॉइल का रेजिस्टेंस इंफिनिटी होना चाहिए, इंफिनिटी होना चाहिए मतलब हाई होना चाहिए। तो इसके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, एरिया लो रहे। एरिया आपके पास कैसा रहे, एरिया आपके पास लो रहे तो मैं क्या बोलूंगा, moving coil resistance should be, moving coil, moving coil should be made up of thin wire. ये किससे बनना चाहिए, ये आपका थिन वायर से बनना चाहिए। आपका मूविंग कॉइल जो है ये आपका थिन वायर के साथ बनना चाहिए। That is going to be important. तो this is the actual, uh, beauty of construction. जब भी हम कंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं तो हमको एक एक चीज का वैल्यू पता होता है कि भाई क्या चीज को किस तरीके से रखी जाती है, कैसे रखी जाती है। तो ये अपने को बहुत अच्छे से बहुत क्लैरिटी देता है। तो ये अपने को पता रहे, कोई अगर हमसे प्रैक्टिकली पूछता है तो अपने को आइडिया रहे। ठीक है, आयुष जी बोले thank you for continuing this classes, thank you so much यार आयुष। मेरे पास शेड्यूल एक्चुअली नहीं था, that's why this was being not continued. ठीक है, और अभी कंटिन्यू कर रहे हैं तो you all just make sure कि अटेंडेंस मैक्सिमम से मैक्सिमम रहे, सो that further भी इसको मैं कंटिन्यू कर पाऊं। ठीक है, हाँ आ, सर एक डाउट है, लोड और बर्डन में क्या, दे आर सेम थिंग है ना, दे आर सेम थिंग। मतलब भाई तू कल को बोलेगा मेरे को कि सर आ, मतलब कैसे बताऊं तेरे को मैं, कि तू अगर मेरे को बोलता है कि सर आ, यहाँ पे ना उम, क्या बोलते हैं कि सर मेरा एक घर का नाम है और सर मेरा एक बाहर स्कूल का नाम है, तो स्कूल में मेरे को कुछ और बोलते हैं, घर में कुछ और बोलते हैं, तो बस वैसे ही लोड और बर्डन की कहानी है, वैसे ही आपकी लोड और बर्डन की कहानी है। ठीक है, पीडीएफ मतलब नोट करते जाओ यार, मतलब साथ साथ मैं तो आराम से लिखता हूं, है ना। सी आपको समझ में आए कि पीडीएफ ना देने का रीजन क्या है, है ना। देखो एक तो क्या है कि ना अति में स्पून फीडिंग हो जाती है, ठीक है, अति में स्पून फीडिंग हो जाती है, सेम चीज है सिद्धांत, ऐसा नहीं है कि मतलब एनर्जी मीटर और करंट ट्रांसफार्मर में बर्डन बोलते हैं, आप यहाँ पर भी उसको बर्डन बोल सकते हो। आप बोलो, बोलते हो ना काम करते टाइम कि I have so much of burden on myself, I have so much of load on myself, तो both thing main same reason. ठीक है, हाँ तो ठीक है, मैं बात करता कि sir notes and all sir हमको कब मिलेगा, कैसे मिलेगा। ठीक है, सो सी आ, क्या मेरा GATE का एग्जाम होने वाला है? नहीं, मेरा GATE का एग्जाम पांच साल पहले हो चुका। ठीक है, GATE का एग्जाम किसका होने वाला है? GATE का एग्जाम आपका होने वाला है, है ना। <clears throat> What happens is कि जब भी आप, अ, देख रहे हैं मुझको और मुझको साथ-साथ देख के आप लिख रहे हैं, तो एक बार तो मैं जो बोल रहा हूं वो आप सुन रहे हैं और साथ-साथ मेरे पैरेलल में लिख रहे हैं, तो फिर आपका ब्रेन ना सेम चीज को सेम टाइम फ्रेम पे दो बार प्रोसेस कर दिया या तीन बार प्रोसेस कर दिया, क्योंकि आप लिख तो रहे हो बार बार, है ना, तो प्रोसेसिंग जो है वो ज्यादा हो रही है, आपकी प्रोसेसिंग जो है वो आपके पास काफी ज्यादा हो रही है, ठीक है। तो what actually importance is, what actually importance is that कि भाई, अ, सी आप, आप ना उनका नाम सुने हो क्या, नेपोलियन का, है ना। Napoleon was a great king of France, ठीक है। नेपोलियन का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा, ठीक है। What happened in the earlier time ना, है ना, आ, कि भाई बहुत सारे वॉर्स वगैरह होते थे, so all the other kings of his time, वो लोग ना बीस हजार तीस हजार लोगों के पीछे खड़े होते थे कि मतलब भाई बहुत सारे लोग को मार देगा तब एनिमी मेरे पास पहुंच पाएगा। तो आर्मी वाज लाइक नॉर्मल, ठीक है वो फाइट कर रहे हैं, but what Napoleon did, Napoleon made a culture, Napoleon made a culture of what कि वो सबसे सामने खड़ा होता था and his, uh, soldiers were behind him. तो सबसे पहले ना वही, uh, एनिमीज को फेस करता था। तो everyone was so impressed for him कि सारे लोग ना उसके लिए जान देना चाहते थे, ठीक है। तो आपको देखो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मेरे लिए कोई बड़ी चीज नहीं है कि I type all this thing and I bring और मेरा काम बड़ा आसान हो जाएगा, मैं खड़ा रहूंगा, मैं बोलता जाऊंगा, मैं बोलता जाऊंगा, मैं बोलता जाऊंगा। नहीं, देखो मैं आपके लिए एक एक चीज डिटेल में लिख रहा हूं, ये फिगर मैं ड्रॉ कर रहा हूं, सब कुछ आपको बना बना के दिखा रहा हूं, because what will happen ना, अगर मैं इसका फिगर बनवा के लाऊंगा तो आपको ये समझ में नहीं आएगा कि कनेक्शन कैसा हुआ। ये फिगर दिखे, अचानक से किसी को ये फिगर दिखा दूंगा रात में डर जाएगा वो, ठीक है। बट मैं आपको ना बेस से बना के दिखाई, देखो भाई यहाँ पे सप्लाई है, ये फिक्स्ड कॉइल को अपन सीरीज में लगाए, तो that makes better visualisation, ठीक है। तो आप भी ना मेरे साथ साथ लिखने का ट्राई करें, that will give you of course better result, ठीक है। आ, सिद्धांत जी बोल रहे हैं सर वैसे आपके कंट्रोल सिस्टम के कोर्स होने का कोई चांस है क्या प्लस पे? अभी फिलहाल तो नहीं है बेटा प्लस पे, क्योंकि I have more number of subjects to take, ठीक है। But for control system one thing I can say कि नेक्स्ट मंथ में भी मैं प्लैनेट गेट पे कंट्रोल सिस्टम का प्लान कर पाऊं, depends on my schedule, but yes एक, एक, अ, वो है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन, है ना। अब देखो एक इक्वेशन आया था, उसको जस्टिफाई करता हूं मैं आपके पास। एक इक्वेशन आया था, याद है आपको, ये वाला, कौन सा, ये deflecting torque is proportional to I1 into I2. Thank you sir मेरे मैसेज का इंस्टा पर रिप्लाई देने के लिए। मेरे को एक्चुअली याद नहीं कि मैंने कब रिप्लाई किया था, बट मोस्ट welcome यार, है ना। सर बस डबल ई में एक प्रॉब्लम इमेजिन करने की नहीं ही समझ नहीं पाया क्या बोल रहे हो आप, ठीक है। हाँ देखो ये क्वेश्चन आया था, आपको याद है। अब आप इस फिगर को देखो, अब आप इस फिगर को देखो और आप इमेजिन करो कि I1 और I2 के बीच में डिफरेंस क्या है, I1 और I2 के बीच में डिफरेंस क्या है, दो करंट अलग अलग I1 और I2, ठीक है। अब देखो आप ध्यान से कि आप I1 को कौन सा करंट बोलोगे, सी फ्रॉम now onwards Fixed coil maximum current carry कर रहा है क्या? मैक्सिमम करंट जो भी आपका सोर्स निकल रहा था उसका मैक्सिमम पार्ट को तो फिक्स्ड कॉइल कैरी कर रहा है। तो what I will say, I will say one word कि भाई अब से हम क्या बोलेंगे, fixed coil is from now onwards, fixed coil को हम बोलेंगे current coil because it is carrying maximum current. इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे करंट कॉइल, ठीक है। जो आपका मूविंग कॉइल था, जो आपका मूविंग कॉइल था, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे वोल्टेज कॉइल, इसको हम बोलेंगे वोल्टेज कॉइल, ठीक है। तो एक हो गया आपके पास फिक्स्ड कॉइल, एक हो गया आपके पास मूविंग कॉइल। फिक्स्ड कॉइल को आज से हम फिक्स्ड कॉइल कभी नहीं बोलेंगे, अब throughout our journey we will call it what, we will call it your current coil. और मूविंग कॉइल को हम क्या बोलेंगे, मूविंग कॉइल को हर बार हम लोग वोल्टेज कॉइल बोलेंगे। मूविंग कॉइल को हम लोग क्या बोलेंगे, मूविंग कॉइल को हर बार हम लोग वोल्टेज कॉइल बोलेंगे, ठीक है। अब देखिए मैं क्या बोल सकता हूं कि this your TD, this your TD है ना, this your TD is like what, TD deflecting torque था आपका। I one current को मैं क्या लिख सकता हूं, I one current को मैं करंट कॉइल का करंट लिख सकता हूं। I one current is equal to what, I one current is equal to current of current coil, है ना। और आई टू करंट को मैं क्या लिख सकता हूं, आई टू करंट को I can write what, voltage, supply voltage, ठीक है। आई टू करंट क्या है, देखो ये आपका आई टू करंट है। आई टू करंट को हम लोग क्या बोलेंगे, आई टू करंट को हम लोग बोलेंगे सप्लाई वोल्टेज। ये सप्लाई, देखो आई इसके अक्रॉस क्या है, इसके अक्रॉस तो आपका सप्लाई वोल्टेज लगा हुआ है। Supply voltage divided by impedance of this particular thing, supply voltage divided by impedance of this particular thing, ये आपका इंपिडेंस ऑफ, uh, या resistance of voltage coil, resistance of voltage coil into cos of phi into dm divided by d theta. ये ऐसा आपको देखने को मिल रहा है। तो ये टीडी आपको पूरा कुछ आसानी के साथ देखने को मिल जा रहा है, ये टीडी आपको देखने को मिल जा रहा है। This is what, this is your TD, ठीक है। अब मैं क्या बोल सकता हूं कि भाई this is voltage across voltage coil, this is voltage across voltage coil. देखो वोल्टेज कॉइल को ना कई लोग प्रेशर कॉइल में बोलते हैं और प्रेशर कॉइल, ठीक है। और क्या बोलते हैं इसको हम लोग, और इसको हम लोग बोलते हैं प्रेशर कॉइल। तो what is going to happen कि जो आपका टीडी होने वाला है, TD is proportional to voltage across pressure coil into current across current coil into cosine of angle between them. तो यहाँ पे टेक्निकली जो आपका पीएमएमसी है, यहाँ पे टेक्निकली जो आपको आपका पीएमएमसी देखने को मिल रहा है, PMMC is responsible for measuring voltage. PMMC किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? पीएमएमसी रिस्पॉन्सिबल है आपका वोल्टेज मेजर करने के लिए, आपका मूविंग आयरन रिस्पॉन्सिबल है करंट मेजर करने के लिए। और ये जो कॉम्बिनेशन है आपका डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का जो कॉम्बिनेशन है, deflecting torque is actually indicating average power. ये डिफ्लेक्टिंग टॉर्क क्या कर रहा है? ये डिफ्लेक्टिंग टॉर्क एक्चुअली आपके लिए एवरेज पावर को इंडिकेट कर रहा है। ये डिफ्लेक्टिंग टॉर्क क्या कर रहा है आपके लिए, सोचिए ना, ये डिफ्लेक्टिंग टॉर्क आपके लिए एक्चुअली एवरेज पावर को इंडिकेट कर रहा है। गॉट माय पॉइंट? सभी को ये क्लियर हो गया कि किस चीज को इंडिकेट कर रहा है, ये किस चीज को इंडिकेट कर रहा है। That should be very much clear to, ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर रहे, ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर रहे, ठीक है। और रेजिस्टेंस कैसा लिखते थे अपन, याद करो, रेजिस्टेंस हम लिखते थे रो एल बाय ए, है ना। तो हम तो बात कर चुके हैं किसके बारे में, एक तो आपका करंट कॉइल और एक आपका प्रेशर कॉइल, ठीक है। करंट कॉइल का रेजिस्टेंस कैसा होना चाहिए? करंट कॉइल का रेजिस्टेंस तो कम होना चाहिए, है ना। मतलब ये किससे बनना चाहिए, ये तो आपका थिक वायर से बनना चाहिए, सब देख चुके हैं। रेजिस्टेंस प्रेशर कॉइल का हाई होना चाहिए, ये किससे बनता, ये आपका थिन होगा, इसका वायर का वो क्या होगा, इसका वायर तो थोड़ा सा थिन होगा आपके लिए, ठीक है। और उसके बाद फिर मैं क्या कह सकता हूं कि अगर ये इसका रेजिस्टेंस कम करना है, मतलब number of turns should also be less, यहां पे, अ, रेजिस्टेंस ज्यादा रखना है तो number of turn should also be more. तो आपके प्रेशर कॉइल में या वोल्टेज कॉइल में हमेशा नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होता है, करंट कॉइल में कम होता है। तो मैं बता रहा हूं जो कंस्ट्रक्शन की ब्यूटी है, आप कंसेप्चुअली इंस्ट्रूमेंटेशन में कितने स्ट्रांग हैं, this all things will decide. ये सारी चीजें डिसाइड करेंगे कि आप ऐसे इंस्ट्रूमेंटेशन में कितने स्ट्रांग हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन में आप कितने स्ट्रांग हैं। This thing your, uh, uh, things will happen like this, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास यहाँ पे बनेगा। क्लियर हो गया सभी को? क्लियर हो गया सभी को एक एक चीज यहाँ पे, है ना? सभी को ये चीज क्लियर हो गया क्या बहुत अच्छे से, है ना? हाँ, सभी चीज क्लियर हो गया। हम्म, ये ऐसा हो गया आपके पास, ठीक है। तो अब मैं आपको एक इक्विवेलेंट सर्किट बना के दिखा देता हूं कि like how your equivalent circuit, uh, looks for the same, ठीक है, how your equivalent circuit looks for the same, that I will just, uh, uh, inculcate you, है ना। हाँ भाई, ठीक है, यहां तक सबको क्लियर हो गया, यहां तक सभी को क्लियर हो गया। तो now what I will do, I will just make a equivalent circuit. I will just make what, I will just make a equivalent circuit. Okay, मैं क्या करता हूं, एक इक्विवेलेंट सर्किट बना देता हूं, ठीक, किसका, वाट मीटर का। तो देखिए हेडिंग डालता हूं, कंस्ट्रक्शन अपना खत्म। Now you can just make a equivalent circuit, ठीक है। तो अगर मैं इस इक्विवेलेंट सर्किट की बात करता हूं तो see how this equivalent circuit will look like. <coughs> जैसे ही मैं इस इक्विवेलेंट सर्किट की बात करूं, what is going to happen, ये इक्विवेलेंट सर्किट कुछ ऐसा दिखेगा आपको। दो करंट कॉइल थे, ठीक है, बाद में उसको इक्विवेलेंट अपन एक ही बना सकते हैं, कोई ऐसा उसमें लोड नहीं है बहुत हैवी, ठीक। ये हो गया। हम्म, सी ये करंट कॉइल हो गया आपका, ठीक है। और यहाँ पे देखो करंट कॉइल को थोड़ा सा इंडक्टिव बनाते हैं, प्रेशर कॉइल का रेजिस्टेंस काफी हाई होता है तो इसको ना रेजिस्टिव बनाया जाता है। इसको अपन क्या बनाते हैं, इसको ना अपन जब दिखाएंगे ऐसा प्रैक्टिकली एक फिगर में, तो फिलहाल चलो ठीक है, फिलहाल तो मैं ऐसा नंबर ऑफ टर्न्स दिखा देता हूँ, but I will come to this point कि इसको अपन क्या हाईली रेजिस्टिव बोलते हैं। चलो अभी तो फिलहाल ऐसे ही बना देता हूँ। ये देखिए ऐसा आपको फिगर दिखेगा, इक्विवेलेंट सर्किट, है ना। ये आपका वी हो गया, this is your V, this is your V, this is your current I, this is your current I1 जो डिवाइड हुआ दो पार्ट में, this is your current I1, this is your current I2, ठीक है, this is your load, this is your load, है ना। ये क्या हो गया आपके पास, ये आपका लोड हो गया। This is what, this is nothing but your load, ठीक है। So this is your like, uh, current coil, this is your like fixed coil. ये आपका एक करंट कॉइल हो गया, ये आपके पास एक fixed coil, this is called your current coil and your fixed coil, ठीक है। हाँ, ये ऐसा आपको एक फिगर देखने को मिलता है, ठीक है। और बहुत ऐसा सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन की अगर मैं बात करूं, जैसे बहुत ज्यादा कोई ऐसा सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन की बात करता हूं तो इसको आप ऐसा भी बना सकते हो। दोनों कॉइल सीरीज में तो ऑफकोर्स उसको आप एक ही मानो, है ना। और ये आपका ऐसा चार टर्मिनल का इंस्ट्रूमेंट, फोर टर्मिनल इंस्ट्रूमेंट, ये करंट कॉइल हो गया, ये आपका प्रेशर कॉइल हो गया। Pressure coil is always made highly resistive, क्योंकि हम चाहते हैं कि उससे बहुत ही कम करंट फ्लो करे, तो that is already made very resistive, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट्स की बात करूं तो देखो इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, इस पॉइंट को हम लोग एम बोलते हैं। This point is equal to what, this point is equal to M, ठीक है। इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, सी।
इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? एल, और इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? इस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं V, M C L V, ठीक है। ये ऐसा अपने को देखने को मिल गया, M C L and V, ये अपने को ऐसा देखने को मिल गया, ठीक। This is how your figure is made, ठीक है। This is how your figure is made. तो this is equivalent circuit, this is what, this is your equivalent circuit, this is what, this is your equivalent circuit. Fine, समझ गए सब लोग, है ना? सब लोग को ये क्लियर रहे, ठीक है, सब लोग को ये क्लियर रहे, यहां तक के स्टोरी सभी को क्लियर रहे बहुत अच्छे से, ठीक है, कि क्या अपन यहाँ पे बना के रखे हैं। That should be clear to everyone. Now I will give you certain examples जिससे आप, अ, इवेल्युएट कर सकते हैं। आपको बता देता हूं कि मैं एक आइडियल Wattmeter जब भी आपको बोले, जब भी आपको कोई वर्ड यूज करे ऐसा ideal wattmeter, and of course अगर क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया, अगर क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है तो in case of ideal wattmeter what is going to happen, in case of ideal wattmeter question में क्या होगा आपके पास, देखो resistance of current coil is assumed to be zero and resistance of pressure coil, sorry resistance of pressure coil is assumed to be infinity, ठीक है, ये ऐसा आपको बता दिया जाएगा। तो this is what, this is like your ideal wattmeter. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम कहते हैं आइडियल Wattmeter, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं आइडियल Wattmeter. तो अभी आपको थोड़ा सा सिंगल फेस में रीडिंग इवेल्युएट करते आए, आपको सिंगल फेस में रीडिंग इवेल्युएट करते आए, ठीक है। तो first example I am writing here, example 1, ये आपका एग्जाम्पल नंबर 1 हो गया, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं एग्जाम्पल नंबर 1 की, अगर मैं बात करता हूं आपसे एग्जाम्पल नंबर 1 की, है ना, तो देखो एग्जाम्पल नंबर 1 कैसा होगा। सी एग्जाम्पल नंबर 1 की हम बात करते हैं, ये देखिए आप, ऐसा Wattmeter बना दिया मैं, हम्म, ठीक है। देखिए ये आपके पास 210 वोल्ट है, या हो सकता हो गया 210 वोल्ट हो गया, ये आपके पास 3 ओम हो गया, ये आपके पास जे फोर हो गया, ठीक है। And what I can call कि भाई ये जो चीज है आपके पास, this is wattmeter, this is your wattmeter, ये आपका Wattmeter है, ठीक है। ये क्या है आपके लिए, this is your wattmeter, This is your watt meter, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे वाट मीटर, ठीक है। This is called what, this is called your watt meter, this is called what, this is called your watt meter, है ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम लोग वाट मीटर बोलते हैं। तो इसका आपको रीडिंग निकालना है, इसका क्या करना है आपको, this you need to evaluate it reading, कि भाई इसका रीडिंग कितना आने वाला है ये आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। So what you want to do, you want to evaluate reading of your watt meter. आपको यहाँ पे वाट मीटर का रीडिंग इवेल्युएट करना है, वाट मीटर का रीडिंग इवेल्युएट करना है, ठीक है। अब देखो सबसे पहले बताता हूँ भाई वाट मीटर का कुछ भी मेंशन नहीं है, इसका मतलब क्या आइडियल वाट मीटर है। आइडियल वाट मीटर है इसका मतलब क्या, हम रीडिंग कैसे निकालते हैं, आप इसको लिख लो एकदम, है ना, आपको ये हमेशा याद रहे वाट मीटर की बात करते टाइम कभी भी कोई आपको बोले कि you want to evaluate watt meter reading, है ना, तो वाट मीटर रीडिंग कैसा होगा, voltage of pressure coil into current across current coil into cosine of, into cosine of angle between pressure coil and current coil. ये हो गया अपने पास, ठीक है। This is your wattmeter reading, voltage of pressure coil, current of current coil into cosine of angle between voltage coil and current coil, ये हो गया आपके पास, ठीक है, ये हो गया। अब आप निकालिए reading of watt meter, can you evaluate here, आप वाट मीटर की रीडिंग क्या यहाँ पे बता पाएँगे क्या, this is very important कि आप यहाँ पे वाट मीटर की रीडिंग बता पाए। जस्ट एक आइडिया रहे आपको वाट मीटर के रीडिंग का। हम्म, ऐसे निकालते हैं वाट मीटर की reading. Now we need to see कि भाई कैसे निकलेगी यहाँ पे वाट मीटर की रीडिंग, ठीक है। तो देखो कुछ भी नहीं दिया है, मतलब आइडियल सिस्टम है, आइडियल सिस्टम है इसका मतलब क्या, यहाँ से तो कोई करंट फ्लो करेगा नहीं, है ना, जीरो एम्पियर ही मानेंगे इसको, जो करंट फ्लो करेगा वो करंट यहाँ से फ्लो करेगा, और क्योंकि इसका रेजिस्टेंस आइडियली जीरो होता है तो यहाँ कोई वोल्टेज ड्रॉप भी नहीं होगा। तो this current I will come out to be 210 divided by 3 plus J4, ये आपके करंट का वैल्यू होगा। इस करंट को अगर आप इवेल्युएट करने की कोशिश करेंगे तो this will come out to be what, this will come out to be 210 divided by 5 at an angle of what, at an angle of 53.13 degree, 53.13 degree, ठीक है। तो करंट कैसा होगा, करंट होगा आपके पास 42 at an angle of minus 53.13 degree. Voltage तो आपके पास कैसा है, वोल्टेज तो आपके पास 210 है ही, है ना, और इसी वोल्टेज को तो हम रेफरेंस मान के चल ही रहे थे, इसी वोल्टेज को तो हम लोग यहाँ पे रेफरेंस मान के चल ही रहे थे। This is the reference of your voltage source, ठीक है। तो मैं क्या बोलूंगा, करंट का वैल्यू कैसा होगा, सॉरी, uh, वाट मीटर रीडिंग का वैल्यू कैसा होगा, दो सौ दस इंटू बयालीस into cosine of angle between them, मतलब 53.13 डिग्री। तो आपका Wattmeter रीडिंग कैसा होगा, Wattmeter रीडिंग को आप मल्टीप्लाई कर लो पूरा, इसका आपका आंसर आएगा 5292 वॉट्स। कितना, 5292 वॉट्स। ये आपका Wattmeter का रीडिंग आ गया। This is reading of your wattmeter. इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग Wattmeter का रीडिंग बोलेंगे। This is your wattmeter reading, ठीक है। <clears throat> ये निकाल दिया मैंने यहाँ पे क्या, ये निकाल दिया मैंने यहाँ पे Wattmeter की reading. This is what, this is your wattmeter reading, है ना। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं आपका Wattmeter का reading. So this is damn important for us कि how we go through it. तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे Wattmeter की रीडिंग, ठीक है। तो this is your wattmeter reading, clear. अब देखिए अगर मैं बात करता हूँ Wattmeter रीडिंग की, तो ऐसा आपको डिफरेंट डिफरेंट फिगर, ये सिंगल फेज का है ऑफकोर्स, ये किसका है, आपके पास सिंगल फेज का है, ठीक है। हाँ, तो अगला मैं लिखता हूँ एग्जाम्पल नंबर 2। देखिए एग्जाम्पल नंबर 2, हम्म, ये देखिए एग्जाम्पल नंबर 2, देखिए एक सेकेंड, हम्म, अभी आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगा यहाँ पे, उसका आंसर देना मेरे को आप, ठीक है। ये ठीक है, ये देखिए ये ऐसा हो गया, यहाँ पे आपको 210 वोल्ट देखने को मिल रहा है supply, this is your 210 volt supply, है ना। ये आपके पास 210 वोल्ट का सप्लाई है, ये आपके पास 3 ओम हो गया, ये आपके पास जे फोर हो गया, ये आपके पास करंट कॉइल हो गया, ये आपके पास प्रेशर कॉइल हो गया, ठीक है। तो ये आपका ये फिगर देखने को मिला, ठीक है, दिस इज योर फिगर। ये आप निकालिए यहाँ पे Wattmeter की रीडिंग क्या आएगी, आपको निकालना है यहाँ पे Wattmeter की reading, of course this is your wattmeter, है ना। आप बताओ मेरे को ये पिछला फिगर और ये वाला फिगर सेम है कि डिफरेंट है? ये जो फिगर आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे और ये जो फिगर आपको देखने को मिल रहा है, ये दोनों के दोनों फिगर सेम दिख रहे हैं आपको कि ये दोनों के दोनों फिगर आपको डिफरेंट दिख रहे हैं? ये अपने लिए इंपॉर्टेंट कि दिस फिगर्स आर सेम और दिस फिगर्स आर डिफरेंट, ये अपने को जानना है, ठीक है, कि फिगर सेम है कि फिगर आपके पास डिफरेंट है। This is what we want to know, figures are same और फिगर्स आर डिफरेंट, ये अपने को जानना है, है ना।
ये हमको यहाँ से जानना है, समझना है, ठीक है। फिगर आपके पास सेम है कि फिगर आपके डिफरेंट है। This is what we are suppose to know, this is what we are suppose to know, ठीक है। तो बताइए एक बार, फिगर सेम दिख रहा है आपको कि फिगर डिफरेंट दिख रहा है, क्या करंट कॉइल है, क्या प्रेशर कॉइल है, सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। आ, एक तो बोल रहे हैं भाई डिफरेंट, ठीक है, एक तो बोल रहे हैं यहाँ पे कि डिफरेंट है सर, ठीक है, हम्म, सेम बोल रहे हैं एक, ठीक है, एक तो बोल रहे हैं कि सेम है सर। निकालते हैं सबसे पहले तो देखो करंट यहाँ पे कितना होगा, प्रेशर कॉइल है एंड में तो दिस इज जीरो एम्पियर। ये आपके पास करंट कॉइल है, this current coil is how much, this current coil is I, sorry current coil से करंट कितना फ्लो कर रहा है, आई फ्लो कर रहा है। तो आप एक यहाँ पे, आ, देख लो, यही करंट यहाँ से फ्लो करेगा और यही करंट आपका यहाँ से भी फ्लो करेगा, ठीक है। तो what basically your I will look like, I जो है आपके पास ये आएगा 210 at an angle of 0 degree divided by 3 plus J four, ठीक है। तो ये 210 at an angle of 0 degree, ठीक है, ये हो जाएगा 5 at an angle of how much, 5 at an angle of minus fifty three point one three degree, polar form में कन्वर्ट किए तो, ठीक है। तो your current becomes how much, your current becomes 42 at an angle of, uh, 53.13 degree, ठीक है। तो Wattmeter रीडिंग कैसा होगा, Wattmeter रीडिंग होगा आपके पास 210 into forty two into cosine of 53.13 degree, ठीक है। तो Wattmeter रीडिंग कैसा आ गया, ये आ जाएगा आपके पास 5292 वॉट्स। कैसा आ गया आपके पास ये 5292 वॉट्स। क्या ये आंसर पिछले बार के बराबर है क्या? आप सोचिए कि क्या ये आंसर पिछले बार के बराबर है क्या? पिछले बार जो भी हम नंबर लेके आए थे वो और ये बराबर है क्या? बताइए भाई, ये बराबर है कि नहीं है? और अगर बराबर है तो क्यों है? फिगर तो डिफरेंट था, आंसर हमारा सेम आया है। फिगर दोनों डिफरेंट थे लेकिन आंसर अपना कैसा आ गया, अपना आंसर यहाँ पे एग्जैक्टली सेम आया है, ठीक है। तो ऐसा क्यों, ऐसा होने का कारण क्या है, ऐसा होने का कारण क्या है, that I want to know. ऐसा होने का कारण क्या है, that is what I am suppose to know over here कि भाई ऐसा होने का क्या कारण हो सकता है, क्यों ऐसा हो सकता है, this is what I want to know. बताएँ भाई।
कारण क्या है? Inductor does not consume average power. ऐसा नहीं कहेंगे, आपका स्टेटमेंट पार्शियली करेक्ट है। आपको ये पता रहे कि wattmeter, wattmeter measures real power only, wattmeter measures real power only, ठीक है। Wattmeter क्या मेजर करता है? Wattmeter केवल और केवल रियल पावर को आपके लिए मेजर करता है। Wattmeter केवल और केवल क्या करेगा? Wattmeter केवल और केवल रियल पावर को आपके लिए मेजर करेगा। Wattmeter केवल क्या करेगा आपके लिए? रियल पावर को मेजर करेगा, ठीक है। <clears throat> Wattmeter केवल रियल पावर को मेजर करेगा, इसका मतलब क्या? Wattmeter को आप आर और एल के अक्रॉस लगाओ या Wattmeter को आप केवल आर के अक्रॉस लगाओ, your answer is going to be same, क्योंकि इंडक्टर कोई भी रियल पावर कंज्यूम करता ही नहीं। इंडक्टर तो आपके पास रिएक्टिव पावर कंज्यूम करता है। कंसेप्ट क्या है कि इंडक्टर हमेशा आपके पास क्या करता है? इंडक्टर हमेशा आपके पास रिएक्टिव पावर कंज्यूम करता है। तो wattmeter is not VAR meter भाई, आपका रियल पावर का यूनिट वॉट्स में होता है, रिएक्टिव पावर का यूनिट वीएआर में होता है और अपेरेंट पावर का यूनिट आपका वीए में होता है। अपेरेंट पावर का यूनिट किसमें होगा? अपेरेंट पावर का यूनिट आपके पास वीए में होगा। Apparent power is in what? Apparent power is in your VA, ठीक है। हाँ, ये दिख गया। अब देखो, आपको ना एक और फिगर बना के दिखाता हूं, इसको मैं लिखता हूं बस एग्जाम्पल नंबर थ्री, एग्जाम्पल थ्री, ये एग्जाम्पल नंबर थ्री हो गया, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं एग्जाम्पल नंबर थ्री की, है ना, एग्जाम्पल नंबर थ्री की अगर मैं बात करता हूं आपके पास, ठीक, if I am talking regarding example number three, देखिए ऐसा एक फिगर ड्रॉ करता हूं। इस फिगर को देखिएगा आप, देखिए ये तो आपके पास ऐसा हो गया, ये थ्री हो गया, ये जे फोर हो गया, ये करंट कॉइल हो गया, ये आपके पास प्रेशर कॉइल हो गया, ठीक। निकालिए आप Wattmeter की रीडिंग। क्या करना है आपको? आपको निकालना है यहाँ पे Wattmeter की रीडिंग, है ना। <clears throat> सर Wattmeter रेजिस्टेंस के अक्रॉस लगाए हैं तो वोल्टेज भी उसी के अक्रॉस होना चाहिए ना। कहाँ पे? आ, यहाँ पे बोल रहे हो कि आप सर Wattmeter को हम लोग क्या किए हैं, Wattmeter को हम लोग रेजिस्टेंस के अक्रॉस लगाए हैं। ओके, हाँ रेजिस्टेंस के अक्रॉस लगाए हैं Wattmeter को हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे कैसा होना चाहिए, this is what you are asking क्या? हाँ करेक्ट है, ठीक है। एक सेकंड वेट करना आप, एक सेकंड वेट करना। ये तो करंट का फॉर्मूला था, देखिए एक करंट आ गया था अपने पास, है ना। अब मैं बात करूँ जब वोल्टेज की, तो वोल्टेज कैसा आएगा, वोल्टेज आएगा 210 मल्टीप्लाइड बाय 3 डिवाइडेड बाय 3 प्लस जे फोर, ये ऐसा आएगा वोल्टेज आपका, है ना। ये आपका वोल्टेज आ गया। अब देखो इस वोल्टेज को अगर आप सॉल्व करोगे तो this voltage will result into how much, this voltage will result into 126 at an angle of what, at an angle of minus 53.13 degree, minus 53.13 degree, ये कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। तो आपका Wattmeter रीडिंग कैसा होगा, Wattmeter रीडिंग होगा 126 into 42 into cosine of angle between them, तो 53 का जो आपको एंगल आपको देखने को मिल रहा है, sorry minus 53, power factor is what, voltage current, sorry power factor क्या होता है, power factor angle is angle between voltage and current, तो minus 53 degree, minus 53.13 degree minus of ये सॉरी 53.13 डिग्री ऐसा, ठीक है। और ये आपका हो जाएगा माइनस फिफ्टी थ्री, एक second, minus fifty three point one three degree, और उसके बाद फिर ये minus of minus fifty three point one three degree, तो इसको आप कर दो तो Wattmeter रीडिंग आपका सेम आएगा 5292 वॉट्स, ठीक है। ये ऐसा ही आएगा 5292 वॉट्स के बराबर। This is the answer, this is the answer, ठीक है। सेम है अपना, वो चेंज नहीं, मतलब अपना जो भी रिजल्ट था that result has not been change, result आपके पास बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ, result is very much same, result is very much same, ठीक है। हम्म। दिख गया सभी को, दिख गया सभी को? हाँ ठीक है। अगला आ, आंसर देंगे क्या सभी लोग? अगला जो फिगर बनाया है मैंने इसका आंसर दें, ठीक है। Wattmeter रीडिंग निकालनी अल्टीमेटली यहाँ पे भी आपको, ये निकालिए भाई Wattmeter रीडिंग इस फिगर में। या कोई मेरे को ऐसा है जो देख के आंसर बता सकता है इसका कि सर मैं देख लिया बस, अब मैं बता देता हूँ आपको आंसर कितना होने वाला है, ठीक है। तो ऐसा कोई है जो सर देख के आंसर बता दूंगा बोल रहा है तो I will be very happy, है ना, कि वो देखते ही मुझको आंसर बता दिया, ठीक है। तो अगर कोई देखते ही आंसर बता देगा तो इससे बेस्ट तो कुछ हो नहीं सकता। This is your example number 3। हम्म। बताइए भाई। पुष्पाशीष ये जीरो बोल रहे हैं, नरेश जी भी जीरो बोल रहे हैं, है ना। दो लोग का आया है, बाकी लोग का है ना, दो लोग का आया है आंसर ऐसा, बाकी लोग अपना आंसर बताएं, बाकी लोग अपना आंसर बताएं, ठीक है। जीरो वाट होगा आंसर। सबसे पहले तो क्या भाई, inductor does not consume real power, inductor does not consume real power, पहला कंसेप्ट कि भाई इंडक्टर तो रियल पावर कंज्यूम करता ही नहीं है, तो ऑफकोर्स this is gone, ठीक है। इंडक्टर तो आपके पास रियल पावर कंज्यूम करता ही नहीं है, खत्म किस्सा, ठीक है। कोई बात सर मेरे को मैथमेटिकली निकालना ही है सर, बताओ मेरे को जबरदस्ती आप, ठीक है। तो देखो मैथमेटिकली अगर कोई निकालता तो ये करंट I हो गया, ये करंट I यहाँ से फ्लो करता, ठीक है, और ये आपका करंट I यहाँ से होता, this is your current I, ठीक है। तो आई को हम लोग क्या बोलते हैं, आई को हम लोग यही सेम बोलते हैं, 210 at an angle of 0 divided by 3 plus J four, ठीक है। तो ये कैसा हो जाएगा अपने पास, ये हो जाएगा 210 at an angle of 0 degree divided by 42 at an angle of 53.13 degree, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास, सॉरी ये 5 है, है ना, ये 5, ठीक। तो this will be your 42 at an angle of minus 53.13 degree, ये आ गया आपके पास करंट का वैल्यू, ठीक है। 42 at an angle of minus 53.13 degree, ऐसा अपने को आंसर देखने को मिल गया, ठीक है।
I don't understand example number two, how we understood that wattmeter is connected across which element. Good, ठीक है। ये भाई साहब बोल रहे हैं कि सर, अ, हम ये समझ नहीं पा रहे हैं कि सर Wattmeter किस एलिमेंट के अक्रॉस लगा हुआ है। सी इट्स वेरी सिंपल, आपको ये समझना ही नहीं है कि Wattmeter किस एलिमेंट के अक्रॉस लगा हुआ है। आपको आँख बंद करके करंट कॉइल से, Wattmeter को नहीं पता वो कहाँ लगा है, प्रेशर कॉइल वोल्टेज वालों को क्या पता होगा कि वो कहाँ लगा हुआ है। आपको सिंपली ये करना है कि जहाँ पे भी करंट कॉइल लगा हो आप अपना सर्किट थ्योरी लगाओ, करंट कॉइल से करंट निकालो, वोल्टेज कॉइल से वोल्टेज, वोल्टेज कॉइल का वोल्टेज निकालो, ठीक है। तो इतने में आपको आंसर मिल जाएगा। Wattmeter को नहीं पता मैं कहाँ लगाऊँ, Wattmeter को बस ये पता है कि मेरे करंट कॉइल से जितना करंट फ्लो करेगा, मेरे प्रेशर कॉइल से जितना वहाँ उसके अक्रॉस वोल्टेज आएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करूँगा और कॉस साइन से और मल्टीप्लाई, कॉस फाई से और मल्टीप्लाई करूँगा और दे दूँगा आंसर। दुनियादारी ऐसी की तैसी, उसको किसी से मतलब ही नहीं कि मैं कहाँ पे लगाऊँ। उसको मतलब इस चीज से है कि मैं मेरे अक्रॉस नंबर्स कितने आ रहे हैं, मैं उन नंबर को मल्टीप्लाई करके देने वाला हूँ, बस उसको इस चीज से ही मतलब है, ठीक है। देखो ये करंट आ गया। अगर मैं बात करता हूँ वोल्टेज का, तो वोल्टेज कैसा आएगा, वोल्टेज आएगा 210 into J four divided by three plus J four, ये ऐसा हो गया आपके पास, ठीक है। तो इससे क्या मिलेगा अपने को आंसर, इससे आंसर मिलेगा अपने को 168 at an angle of how much, at an angle of 36.86 degree, 36.86 degree, ठीक है। तो देखो Wattmeter रीडिंग कैसा आएगा, wattmeter reading will be 210 into 168 into 168 into cos of 36.86 degree minus of minus 53.13 degree, ठीक है। तो Wattmeter रीडिंग कैसा आ गया, Wattmeter रीडिंग आ गया 210 मल्टीप्लाइड बाय 168 into cos of 90 degree, और Wattmeter रीडिंग कैसी आ गई, Wattmeter रीडिंग आ गई आपके पास 0 वाट्स। Wattmeter रीडिंग कैसी आ गई, Wattmeter रीडिंग आ गई आपके पास 0 वाट्स, ठीक है। ये हो गया। तो अगर आप मैथमेटिकली करते तो भी अल्टीमेटली आंसर कैसा मिलता आपको, तो भी अल्टीमेटली आप इस तरीके से आंसर निकालते हैं। एंगल आपके पास कैसा आता, एंगल आपके पास 0 के बराबर ही आता। एंगल आपके पास हमेशा यहाँ पे क्या आता, angle would always been approximately 0 के आसपास वाला ही एंगल आता। क्लियर, समझ गए क्या सभी लोग, सभी को ये क्लियर हो गया, सभी को ये क्लियर हो गया अच्छे से, हम्म, ठीक है। हाँ भाई चलिए हो गया। अगला दूँ, अगला दूँ, हम्म, चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं अपन। देखिए जो क्वेश्चन एक इलेक्ट्रिकल गाय करके एक आईडी थी, उन्होंने जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर इससे आपको और बेटर मिलेगा। हम्म, देखिएगा ये आपका 210 वोल्ट हो गया, ये आपका करंट कॉइल हो गया, ये आपका प्रेशर कॉइल हो गया, यहाँ पे आपके पास 100 वोल्ट है, यहाँ पे आपके पास 100 वोल्ट अप्लाई है, ये 3 हो गया, ये जे फोर हो गया। ये बोले वाट मीटर का रीडिंग निकाल दो यार, तो ये आपका वाट मीटर का रीडिंग यहाँ से निकल पाएगा, ये आपका वाट मीटर का रीडिंग यहाँ से निकल पाएगा। ठीक है, निकालिए भाई वाट मीटर का रीडिंग यहाँ पे कितना आ रहा है, निकालिए आप जरा एक बार कि सर वाट मीटर का रीडिंग कितना आ रहा है। अब सबसे बेहतर कोई बता दो कि कौन से एलिमेंट के अक्रॉस लगा है ये, है ना, यहाँ पे वाट मीटर किस एलिमेंट के अक्रॉस लगा है। निकाले भाई इसका आंसर, सभी लोग इसका आंसर निकाले, है ना, सभी लोग को इसका आंसर निकालना है, कितना आ रहा है आंसर, कैसा आ रहा है, क्या आ रहा है करके ये पूरी बात अपन देखते हैं। हम्म, ठीक है भाई, कोशिश करें।
देखिए करंट कैसा होगा आपका, करंट होगा 210 at an angle of 0 degree divided by 3 plus J four, ठीक है। तो ये आएगा आपके पास वही पुराना वाला आंसर अपना 42 at an angle of my, uh, plus 53.13 degree, ठीक है। और प्रेशर कॉइल के क्रॉस वोल्टेज कैसा है, प्रेशर कॉइल के क्रॉस आपका ये वोल्टेज हो गया, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, Wattmeter रीडिंग इज तो वेरी सिंपल, कैसा, ये हो जाएगा 42 इंटू 100 इंटू 53.13 डिग्री, ठीक है। तो Wattmeter रीडिंग कैसा होगा, wattmeter reading will be 2520 watts, 2520 watts, ठीक है। कैसा होगा आपके पास 2520 वॉट्स। तो ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। अब किस एलिमेंट के क्रॉस लगा है, दुनिया में किसी को नहीं पता किस एलिमेंट के क्रॉस लगा है ना। Wattmeter को उससे मतलब है, Wattmeter को इससे मतलब है कि भाई यहाँ पे नंबर्स कौन से लिखे हुए हैं, ठीक है। ठीक है, क्लियर हो गया सभी को, क्लियर हो गया सभी को, फाइन, ठीक है भाई। तो अपन एंड करते हैं ये, है ना, ओके। तो कल मिलेंगे अपन सेम टाइम पे, हम कंटिन्यू करेंगे आगे की कहानी।